हेलो और लवली पीपल्स गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। Agar Hamare channel पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज हम बायोलॉजी का महत्वपूर्ण question answer करने जा रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो अगर all subject का question answer करने जा करना चाहते हैं तो इसी चैनल पे बना है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक में। दूध के दही के रूप में जमने का कारण है। आपके पास पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। जी हाँ, लैक्टोबैसिलस। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो में। जंतुओं में होने वाली फूड एवं माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? आपके पास पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। जी हाँ, विषाणु, विषाणु है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में। कौन एक जीवित जीवाशय कहलाता है? आपके पास चार ऑप्शन है और पाँच सेकेंड है, सोचिए। जी हाँ, जिनकोगो, जिनकोगो है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार में। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? आपके पास पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। जी हाँ, रेफलेसिया, रेफलेसिया है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच में। किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? आपके पास पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। इस चार ऑप्शन में से कौन सही होगा? जी हाँ, साइकस, साइकस होता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच छः में। सबसे लंबा जीवित वृक्ष है। आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सही होगा? और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। तो इस चार ऑप्शन में कौन सही होगा? जी हाँ, सिकुआ, सिकुआ है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात में। बांस को किस में वर्गीकृत किया जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सही है बताएं। आपके पास पाँच सेकंड है। जी हाँ, घास, घास बांस को वर्गीकृत किया जाता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ में। केसर मसाला बनाने के लिए पौधे का निम्नलिखित में से कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सही होगा जवाब दे और पाँच सेकेंड है आपके सोचने के लिए।
वर्तिकराग, वर्तिकराग होता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ में, क्लोरोफिल में कौन सा फारफिरिन होता है? आपके पास चार ऑप्शन है और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए, सोचें। जी हाँ, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम होता है। तो चलते हैं ना क्वेश्चन नंबर दस में, प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थिर यौगिक है। आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सही है और सोचने के लिए पाँच सेकेंड है। जी हाँ, ग्लूकोज, ग्लूकोज है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह में, पौधे का आर्द्र पतन रोग किसके कारण होता है? आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सही होगा सो बताएं। अगर हमारे चैनल पर नया आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जी हाँ, पिथियम डिबोरियनम। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह में, किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया? आपके पास चार ऑप्शन है और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। जी हाँ, वाटसन, वाटसन होता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह में, D A D N A के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया गया? आपके पास चार ऑप्शन है और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। Time start now. जी हाँ, वाटसन तथा क्रिक ने। क्वेश्चन नंबर चौदह में चलते हैं, प्रोग्रेड में सेल केथ का कोशिकीय एवं आणविक नियंत्रण वो क्या कहलाता है? आपके पास चार ऑप्शन है और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए। जी हाँ, एंजाइम, एंजाइम है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरुद्वीप है? आपके पास चार ऑप्शन है सोचने के लिए पाँच second. Your time start now. जी हाँ, करील, करील है पौधे मरुद्वीप। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थिर पारितंत्र है? आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सही होगा सो बताएं और पाँच सेकेंड है। जी हाँ, महासागर, महासागर सबसे अधिक स्थिर पारितंत्र है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में, भारत में पारिस्थितिक असंतुलन का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख कारण है? आपके पास चार ऑप्शन और पाँच सेकंड है सोचने के लिए।
जी हाँ, वनोन्मूलन। जी हाँ, वनोन्मूलन। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह में, निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है? आपके पास चार ऑप्शन और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए, इनमें से कौन सही होगा सो सोचिए। जी हाँ, लकड़ी काटना पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस में, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सही होगा और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए, सो सोचिए। जी हाँ, भारतीय वन्य प्रबंधन संस्थान कोलकाता में जो पड़ता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस में, आखिरी और लास्ट सवाल में, घटती उत्पादनशीलता के क्रम में पारिस्थितिक तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? आपके पास चार ऑप्शन और पाँच सेकेंड है सोचने के लिए, तो सोचिए। जी हाँ, मैंग्रोव घास मैदान झील सागर, यही है इसका आंसर। तो all subject का question answer करना चाहते हैं तो इसी चैनल पे all subject का video बना हुआ है, सो उसको वॉच कर लीजिए और बहुत ही इंपॉर्टेंट question answer का video बना हुआ है, तो जल्दी देखिए। तो अगर हमारे चैनल पे नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कर दीजिए, ताकि लाइफ में और सब वीडियो बना के आप लोगों तक पहुंचाए। Thank you, धन्यवाद।